हेलो स्टूडेंट्स, <clears throat> आज हम थर्ड यूनिट में जो सेकंड चैप्टर है प्रकाश रसायन फोटोकेमिस्ट्री उसको शुरू कर रहे हैं। तो पहले तो हम आपको बताएंगे कि प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं that is photochemical reactions क्या होती हैं। वे अभिक्रियाएं जो प्रकाश के अवशोषण द्वारा घटित होती हैं प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं। The reactions which occur due to absorption of light radiations are known as photochemical reactions तथा इन अभिक्रियाओं का अध्ययन प्रकाश रासायनिक प्रकाश रसायन कहलाता है। And the study of these reactions is called photochemistry. तो तापीय व प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं में अंतर बता देते हैं आपको। तापीय अभिक्रियाओं का वेग ताप बढ़ाने पर बढ़ता है, जबकि प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग ताप पर निर्भर नहीं करता, अर्थात प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए ताप गुणांक का मान एक होता है। फर्स्ट जो डिफरेंस है वो ये है कि the rate of a thermal reaction increases with increase in temperature. On the other hand, the rate of a photochemical reaction practically remains same as the temperature is changed. In other words, the temperature coefficient for photochemical reaction is usually equal to 1. अर्थात प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए ताप गुणांक का मान लगभग लगभग एक होता है। अब आप सोच रहे होंगे ताप गुणांक क्या होता है, टेम्परेचर कोएफिशिएंट वो होता है किसी अभिक्रिया का दर टी प्लस दस डिग्री सेंटीग्रेड डिवाइडेड बाई उसी अभिक्रिया का दर टी डिग्री सेंटीग्रेड पर जो अनुपात मिलता है दस डिग्री सेंटीग्रेड ताप बढ़ाने पर अभिक्रियाओं के वेग का, वो ताप गुणांक कहलाता है। तो एक तो अंतर यह था कि ताप गुणांक एक होता है प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं में और एक से अधिक होगा तापीय अभिक्रियाओं में। ताप गुणांक एक होने का अर्थ है कि ताप बढ़ने घटने का रासायनिक अभिक्रियाओं की दर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा। दूसरा, तापीय तापीय अभिक्रियाओं में डेल्टा जी का मान नेगेटिव होता है। For thermal reactions delta G is always negative. Delta G negative होने का मतलब गिब्स ऊर्जा घटती है जब कोई अभिक्रिया होती है, जबकि प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में डेल्टा जी का मान पॉजिटिव या धनात्मक होता है। For photochemical reactions delta G value is positive. Third अंतर, तापीय अभिक्रियाओं के वेग प्राय कम होते हैं जबकि प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग प्राय अधिक होते हैं। The rates of the rates of thermal reactions are usually low. On the other hand, the rates of photochemical reactions are usually high.
फोर्थ, तापीय अभिक्रियाएं प्राय एक या दो पदों में ही संपन्न हो जाती हैं, जबकि प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं कई पदों के द्वारा संपन्न होती हैं। Thermal reactions take place usually in one or two steps. On the other hand, photochemical reactions take many steps to complete, usually involving free radicals. पांचवा जो अंतर है, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में मुक्त मूलकों का बहुत योगदान होता है, जबकि तापीय अभिक्रियाएं प्राय मुक्त मूलकों के बिना ही संपन्न हो जाती हैं। Photochemical reactions, uh, in photochemical reactions free radicals have a major part to play. On the other hand, thermal reactions usually are completed without any free radicals. Next हम टॉपिक पे आते हैं और वो है लैम्बर्ट बियर नियम, लैम्बर्ट बियर लॉ। उसको देख लेते हैं। इसकी परिभाषा इस प्रकार से है, जब प्रकाश की कोई एक वर्णी किरण किसी समांगी विलयन से गुजरती है तो इसकी तीव्रता में कमी हो जाती है। When a monochromatic radiation passes through a homogeneous solution, then the intensity of the radiation decreases. तथा प्रकाश पथ के साथ तीव्रता की कमी प्रकाश की तीव्रता व विलयन की सांद्रता के समानुपाती होती है। And the decrease in intensity of the radiation with the path length is directly proportional to the intensity of the radiation and the concentration of the solution. तो गणितीय रूप, गणितीय रूप से अर्थात मैथमेटिकली इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, minus D I by D L is proportional to I and C, I into C. यहाँ माइनस चिन्ह ये इंडिकेट करता है कि प्रकाश पथ एल बढ़ने पर तीव्रता घट रही है, तो इसलिए minus D I by D L लिखा गया है। यहाँ D I by D L का वैसे शाब्दिक अर्थ होता है कि, लिटरल मीनिंग होता है कि प्रकाश पथ बढ़ने पर तीव्रता में आई कमी, D I, D I intensity में चेंज है, यहाँ पे कमी हो रही है, तो D I by D L है प्रकाश पथ के साथ साथ तीव्रता में कमी और proportional to I into C, और उसको बराबर करने के लिए एक कांस्टेंट के से मल्टीप्लाई किया गया है राइट हैंड साइड में, तो ये minus D, D I by D L is equal to K I C हो गया, के यहाँ पे समानुपाती स्थिरांक बता रखा है। और इसको अब हम आई की टर्म्स को इकट्ठा करेगा, D I by D I, D I by I को इंटीग्रेट किया, इधर D L right hand side में उसको इंटीग्रेट किया, लिमिट लगाई एल की ज़ीरो से एल, और इंटेंसिटी की आई ज़ीरो से I T I T का मतलब है इंटेंसिटी ऑफ ट्रांसमिटेड रेडिएशन, अर्थात पारगमित प्रकाश की तीव्रता। तो ये ये आ जाता है log I from I zero to I T तो ये माइनस है तो इसलिए लोअर लिमिट पहले लिख दी गई है log natural I C minus log natural I T is equal to K C L. तो log natural I zero upon I T is equal to K C L हो जाएगा टू पॉइंट थ्री ज़ीरो थ्री से मल्टीप्लाई करके, और ये इस तरह से आ जाता है log I zero upon I T is equal to K upon two point three zero three C into L. इस के और टू पॉइंट थ्री ज़ीरो थ्री को कपल करके एप्सिलॉन लिख दिया गया है, तो वो A is equal to epsilon C L हो गया। आ, तो ये इक्वेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रकाश रसायन के लिए, समीकरण नंबर दो के रूप में लिखी गई है। यहाँ पे log I zero upon I T को ए से लिखा गया है, इसको अवशोषणांक या प्रकाश घनत्व कहते हैं, ऑप्टिकल डेंसिटी या और एब्जॉर्बेंस, ये ए हो गया। Epsilon K upon two point three zero three molar विलोपन गुणांक कहेंगे उस पदार्थ का, और सी विलयन की सांद्रता है, एल प्रकाश पथ की लंबाई है। जहाँ तक आई ज़ीरो है, आई ज़ीरो आपतित प्रकाश की तीव्रता थी, जिसको I A plus I T लिखा गया है। आई ए का मतलब है इंटेंसिटी ऑफ एब्जॉर्ब रेडिएशन जो विलयन ने अवशोषित करी, और I T जो उससे पारगमित हुई, तो इन दोनों का जोड़ा ही तो आई आई ज़ीरो रहेगा। तो जहाँ तक ये इक्वेशन टू हमारा बेसिक इक्वेशन है इस चैप्टर का। अब हम ए अर्थात अवशोषणांक या ऑप्टिकल घनत्व की इकाई देखते हैं। देखिए ए ए में क्योंकि log I zero upon I T एक सिमिलर टर्म है, तो इस ये तो इकाई रही रहित होगी। एप्सिलॉन की जहाँ तक इकाई का सवाल है, एप्सिलॉन की इकाई हो जाएगी ए अपॉन सी एल से, सी मोल पर लीटर है और एल सेंटीमीटर है, तो लीटर पर मोल पर सेंटीमीटर एप्सिलॉन की इकाई हो जाएगी। और यदि परिभाषा देखें तो इस परिभाषा में यदि सी भी वन मोल पर लीटर ले लें और एल भी आप एक, एक सेंटीमीटर ले लें, तो ए का मान एप्सिलॉन के बराबर ही हो जाता है। यही दोनों सी और एल को हम वन वन कर लें तो ए बराबर ई या एप्सिलॉन। तो परिभाषा ये बनती है, अतः किसी पदार्थ का मोलर विलोपन गुणांक वह अवशोषणांक होता है जब विलयन की सांद्रता वन मोल प्रति लीटर हो तथा प्रकाश पथ की लंबाई एक सेंटीमीटर हो। So the molar extinction coefficient of a substance is the absorbance when the concentration of the solution is 1 mole per liter and the path length is 1 centimeter.
अब एप्सिलॉन का महत्व भी समझ लेते हैं। यदि किसी पदार्थ का एप्सिलॉन अधिक है तो यह पदार्थ प्रकाश विकिरणों का अधिक अवशोषण करता है। If epsilon value of a substance is high then it means that this substance absorbs radiations, light radiations to a greater extent. क्योंकि ये तो ऑब्वियस दिख भी रहा है, एप्सिलॉन ज़्यादा होगा तो ए ज़्यादा होगा, ए ज़्यादा होगा तो I T कम होगा, क्योंकि ए का अर्थ हमने आपको बताया था, ए में क्या चीज़ है, लॉग, ये ए में log I zero upon I T है। यदि ए ज़्यादा होगा तो I T कम होगा, क्योंकि आई आई ज़ीरो तो फिक्स है, I T कम होगा। I T कम होने का मतलब I A, intensity of absorbed radiation, वो ज़्यादा होगी। तो इसका अर्थ ये बनता है कि एप्सिलॉन ज़्यादा तो ए ज़्यादा, ए ज़्यादा का मतलब I T come, I T कम का मतलब ए आई ए अधिक। तो लैम्बर्ट बियर नियम की कुछ सीमाएँ भी हैं, लेकिन नंबर एक, प्रकाश एक वर्णी होना चाहिए, the light should be monochromatic. Number दो, विलयन तनु रहने चाहिए, the solution should be dilute. Third, विलेय तथा विलायक के मध्य कोई रासायनिक अभिक्रिया नहीं होनी चाहिए, there should be no reaction between solute and the solvent. और फोर्थ, ताप स्थिर बना रहना चाहिए, टेम्परेचर शुड रिमेन कांस्टेंट। तो ये इसकी शर्तें थी कंडीशन अप्लाई करने के लिए। लैम्बर्ट बियर नियम का सत्यापन अब कैसे किया जाए? समीकरण दो के अनुसार ए का मान एप्सिलॉन सी एल है, प्रकाश घनत्व। प्रकाश घनत्व हम कलरीमीटर से या स्पेक्ट्रोफोटोमीटर से आसानी से निकाल सकते हैं। तो अब एप्सिलॉन किसी पदार्थ के लिए स्थिर है, एल भी हम स्थिर रख देते हैं, वो जो क्यूवेटी ट्यूब होती है उसकी लेंथ फिक्स है। तो यदि ए प्रकाश घनत्व और सांद्रता सी के मध्य कोई ग्राफ खींचा जाए तो ये जो समीकरण दो है जो यहाँ पे दिखा भी रखी है, दो लिखा नहीं गया है हालांकि इस पर, तो ए वर्सेस सी के मध्य एक ग्राफ सरल रेखा होगी, वाई बराबर एम एक्स के अनुसार सरल रेखा होगी जो ओरिजिन से गुजरेगी। तो वही यहाँ पर दिखा रखी है और आप देख सकते हैं कि सांद्रता बढ़ने पर यहाँ पर लीनियरिटी से ये विचलन होने लग गया, क्योंकि हमने पहले ही बताया कि ये कब लागू होता है लैम्बर्ट बियर का नियम, जब सांद्रता कम हो, सांद्रता ज़्यादा होने पर विचलन बताने लगता है। तो यही इसका सत्यापन है। यदि प्रकाश घनत्व व सांद्रता के मध्य ग्राफ खींचा जाए तो तब यह मूल बिंदु से गुजरती हुई एक सरल रेखा होती है। यही लैम्बर्ट बियर नियम का सत्यापन है। If a graph is drawn between optical density and the concentration of solution, then it is a straight line passing through origin and it is the justification of this law. अब हम प्रकाश रसायन के नियम पे आते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सिंपल भी है। पहला है ग्रोथस ड्रेपर नियम।
तो ये इस नियम के अनुसार प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं केवल उन्हीं विकिरणों के द्वारा संपन्न होती हैं जिनका जिनका अवशोषण अभिकारकों द्वारा होता है। A photochemical reaction takes place by only those radiations which are absorbed by the substance. हालांकि इस नियम का विलोम सत्य नहीं है। The converse of this law is not true. अर्थात कोई पदार्थ यदि प्रकाश अवशोषण करे तो यह आवश्यक नहीं कि कोई प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया हो ही। The converse is not true. That means if a substance ab-, uh, absorbs radiations, then it is not necessary that a photochemical reaction should take place. और इस नियम का दूसरा नाम भी है, इस नियम को प्रकाश रासायनिक सक्रियता का नियम भी कहते हैं। This law is called law of photochemical activity. दूसरा जो नियम है वो है स्टार्क आइंस्टीन नियम। ये कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टार्क आइंस्टीन लॉ। तो इस नियम के अनुसार प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया के प्राथमिक चरण में क्रियाकारी पदार्थ का प्रत्येक अणु एक फोटोन के अवशोषण के द्वारा ही सक्रिय होता है। According to this law, during primary step of a photochemical reaction, a molecule, a reactant molecule is activated by absorption of only one photon. ये इस, इस लॉ को समझने की ज़रूरत है। इसको, इस, इसका अर्थ ये है कि यदि किसी अभिकारक को 100 जूल एनर्जी चाहिए तो इसका अर्थ ये है कि फो-, एक फोटोन ही ये काम करेगा। एक फोटोन जो जिसकी एनर्जी 100 जूल है वो ही उसको सक्रिय कर सकता है। ऐसा नहीं हो-, कर सकते या ऐसा नहीं मान सकते कि दो फोटोन 50-50 जूल के आएँ और इस अणु को सक्रिय कर दें जिसको सक्रिय करने के लिए 100 जूल की रिक्वायरमेंट है। ओके, वन is to one का रिलेशन है। एंड इस नियम को प्रकाश रासायनिक तुल्यता का नियम भी कहते हैं इसी वजह से। This law is also called law of photochemical equivalence. उसको सिंबॉलिकली ऐसे दिखा रखा है, A plus H nu, H nu का मतलब है फोटोन के लिए की ऊर्जा होती है और ए स्टार का मतलब है उत्तेजित अणु। अब एक टर्म आती है फ्रिक्वेंटली इसमें यूज होती है, आइंस्टीन। आइंस्टीन वैसे तो साइंटिस्ट का नाम है, बहुत ही फेमस साइंटिस्ट हुए हैं अपने ज़माने के। तो लेकिन इसकी एक परिभाषा है आइंस्टीन फोटो फोटोकेमिस्ट्री में, किसी तरंग दैर्ध्य के एक मोल फोटोन की ऊर्जा को एक आइंस्टीन कहते हैं। Einstein is defined as the energy of one mole of a photon of a particular wavelength.
अर्थात वन आइंस्टीन कैपिटल ई इसको लिखा गया है, एच सी अपॉन लैम्डा, ये तो एक फोटोन की ऊर्जा हो गई, उसको एवोगेड्रो से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये एक मोल फोटोन की ऊर्जा हो जाती है। तो वन आइंस्टीन ये बन जाएगा N A H C upon lambda. तो इनको यदि हम वैल्यू वाइज रखते हैं six point zero two into ten power twenty three into six point six three into दस की power minus thirty four, three into दस की power eight metre per second divide by lambda, यहाँ मीटर पे लेना होगा क्योंकि ये एसआई यूनिट थी। तो वन आइंस्टीन आपकी हंड्रेड नाइनटीन पॉइंट, ये देखिए ये याद रखने होंगे आपको यदि न्यूमेरिकल करने हैं आगे चल के, तो hundred nineteen point, point hundred nineteen point seven three seven eight या सेवन फोर मान लीजिए, one hundred nineteen point seven four into ten power minus three divide by lambda, lambda in metre, ये यहाँ पे इसका मतलब ये था। और यदि नैनोमीटर में लैम्डा को लिखना है तो दस की पावर माइनस नाइन से नीचे मल्टीप्लाई करना होगा, तो फिर ये रिलेशन आ जाता है finally hundred nineteen point seven four into the ten is power six joule upon lambda किसमें, नैनोमीटर में। तो this is the relation for one einstein. इस लेक्चर में इतना ही है।